Plow का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Plow जो है वो दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो हल को Plow कहते हैं, यानी कि noun के रूप में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, और इसका verb के रूप में भी इस्तेमाल होता है। तो verb के रूप में Plow का अर्थ होता है हल चलाना। हल जो है इस तरीके का दिखने वाला एक यंत्र होता है जिसका किसान इस्तेमाल करते हैं अपने खेत को जोतने के लिए। इसके अलावा इसका अर्थ होता है अनुतीर्ण होना, खेत जोतना, टकराना या हल जोतना। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि किसान ने बैलों को हल में जोता या हल से जोड़ा, तो आप कहेंगे the farmer yoked the oxen to the plough. The farmer yoked the oxen to the plough. या अगर आप ये कहना चाहें कि किसान पतझड़ या बसंत में हल जोतते हैं, तो आप कहेंगे फार्मर्स Plow इन ऑटम और स्प्रिंग। या अगर आप ये कहना चाहें कि किसान अपने खेतों की जुताई करते हैं और वसंत ऋतु में बुवाई करते हैं, तो आप कहेंगे farmers plough their fields and sow in spring.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।